अब फोर्थ transformation पे आते हैं, replacing x with mod x। इसका मतलब क्या है, y is equals to f x का ग्राफ हमें पता है और इसमें हमने x को हटा के मॉड x लिख दिया, तो y is equals to f of mod x का ग्राफ आ गया। ठीक है, प्रोसीजर क्या है, ये तो मतलब हमने transformation डिफाइन किया। अगर इसके ग्राफ से इसका ग्राफ चाहिए तो फिर इसके ग्राफ पे क्या करेंगे, वो अब लिखा जा रहा है प्रोसीजर। उसमें क्या है, पहले स्टेप में तो हमने क्या किया, first remove portion of the curve on left hand side of y axis. सही है, पहले तो हमने क्या किया, अगर x की मॉड x रखना है तो प्रोसीजर क्या हो गया कि y axis के जो लेफ्ट वाला पोर्शन है उस ग्राफ को हटा दिया, हटा दिया। अगर मान लिया y axis के लेफ्ट हैंड साइड पे कोई ग्राफ ही ना हो तो कोई बात नहीं, उसका मतलब तो पहले से ही हटा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद हमने क्या किया, चाहे हटा दिया चाहे पहले से हटा हुआ हो, ये दूसरा वाला पार्ट तो जरूर करेंगे। Then make graph on, sorry off नहीं, on left hand side as on right hand side, as और ऐसे लिख सकते हो present, as present on right hand side. ठीक है, तो एक बार फिर समझते हैं हमने क्या किया कि अगर x की जगह मॉड x किया तो लेफ्ट हैंड साइड का पोर्शन हटा दिया और जैसा राइट पे ग्राफ बना हुआ है वैसे ही ग्राफ लेफ्ट हैंड साइड पे और बना दिया। तो ऐसा करने से नया ग्राफ आ जाएगा। ठीक है, आ, बहुत सिंपल एग्जांपल, मान लिया y is equal to e raise to power x का ग्राफ लिया, तो y is equal to e raise to power x का ग्राफ ऐसे बनेगा। ये y axis है, ये x axis है, ये वाला पॉइंट जीरो कॉमा वन है, ये ओरिजिन है, ऐसे ग्राफ है। अब हमने अगर इसमें अगर इसमें x के मॉड x किया तो नया इक्वेशन आ जाएगा y is equal to e raise to power x। ये तो पुराना इक्वेशन था, इसमें इस x को हटा के मॉड x रख दिया, तो ये ग्राफ अब कैसे बनेगा। तो जो हमने प्रोसीजर <coughs> सॉरी डिफाइन किया उसके हिसाब से पुराना ग्राफ ऐसे, ये पुराना ग्राफ है, ओरिजिन, ये पॉइंट है जीरो कामा वन। इसके हिसाब से प्रोसीजर क्या है कि पहले तो हमने बोला कि remove portion of the curve which is present on left hand side of y axis, तो ये ग्राफ हमने हटा दिया, वाई एक्सिस के जो लेफ्ट हैंड साइड वाला ग्राफ है वो हटा दिया, और उसके बाद जैसा राइट पे बनाए उसी का रिफ्लेक्शन लेके लेफ्ट में बना दिया, तो ये बन गया, ये हमारा नया ग्राफ हो गया y is equal to e raised to mod x का, सही है। और एक और एग्जांपल देख लेते हैं। मान लिया y is equal to root x, एक जब हमने x रेज टू पावर n करके ग्राफ बनवाए थे, टोटल आठ पार्ट थे उसके, वहां पे हमने बोला था कि रूट एक्स ग्राफ ऐसे बनता है, ये y is equal to root x हो गया। इसमें अगर हम हमने रिप्लेस किया x को मॉड x से, तो जहां पे पहले ये x लिखा था उसको हटा के मॉड x लिख दिया, तो नए ग्राफ में क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड वाला ग्राफ हटा दिया, तो वो तो इसमें है ही नहीं पहले से ही, तो कोई बात नहीं। और जैसा राइट हैंड साइड में बना हुआ है, एक मिनट में थोड़ा इसको ठीक कर दूं इफ पॉसिबल, ये ग्राफ है राइट हैंड साइड का, तो अभी हमने क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड में तो ग्राफ हटा दिया, तो लेफ्ट हैंड साइड में तो ग्राफ ही नहीं है, तो कोई बात नहीं, बट जो राइट हैंड साइड वाला ग्राफ है वो तो लेफ्ट हैंड साइड में बनाएंगे। अब राइट हैंड साइड जैसा ही ग्राफ इधर बना दिया ऐसे, इसी का रिफ्लेक्शन, तो ये y is equal to square root of mod x graph आ गया, ये भी सही है। सिंपल आईक्यू से अभी हमने क्या किया, x की मॉड x किया तो y axis के लेफ्ट वाला ग्राफ मिटा दिया, हटा दिया, और जैसा राइट पे बनाए वैसे लेफ्ट पे बना दिया। अगर हमसे बोला जाए कि y की जगह मॉड y रिप्लेस किया, तो अगर x को रिप्लेस करें तो, तो y के लेफ्ट वाला हटा दिया, अगर y को मॉड y से रिप्लेस करेंगे तो जो x एक्सिस होगा उसके नीचे वाला ग्राफ हटा दिया IQ से, मतलब यही होना चाहिए, और जैसा ऊपर ग्राफ है वैसे नीचे बना दिया। तो जैसे अगर इसी में कोई हमसे पूछे कि y की जगह मॉड y रख दिया तो mod y is equal to root x हो गया, तो इसका ग्राफ कैसे आएगा, तो हमने बोला कि पहले नीचे वाला ग्राफ हटा दिया, x एक्सिस के नीचे वाला, तो वो तो ऑलरेडी हटा हुआ है तो ठीक है, और फिर ऐसे ग्राफ नीचे बना दिया, तो ये ग्राफ, ये ग्राफ बनेगा mod y is equal to root x का, सही है ये ग्राफ। पहले केस में भी चलो देख लेते हैं, इस वाले केस में अगर कोई बोले हमसे ये ग्राफ है, इस वाले केस में बोले कि y को मॉड y से रिप्लेस कर दो तो ठीक है, mod y is equal to e raise to power x, इसमें क्या करेंगे, अगर y को रिप्लेस किया तो नीचे वाला ग्राफ हटा दिया, तो नीचे तो ग्राफ ही नहीं है, चलो कोई बात नहीं। और फिर जैसा ऊपर ग्राफ बना हुआ है वैसे नीचे बना दिया, तो ऐसे बन जाएगा। ये पॉइंट हो गया जीरो कॉमा वन, ये पॉइंट हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस वन, यहाँ पे ओरिजिन है, ये एक्स एक्सिस, ये ग्राफ आ जाएगा। और एक एग्जांपल ले लेते हैं, से y is equals to L N x, y is equals to L N x graph ऐसे बनता है। ये y axis, origin, x axis, ये पॉइंट हो गया वन कॉमा ज़ीरो। अगर हमने x को मॉड x से रिप्लेस किया तब तो क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड वाला ग्राफ हटाया, y axis के लेफ्ट हैंड साइड वाला ग्राफ हटाया तो वो तो है ही नहीं, और फिर जैसा राइट में बना रखा है, जैसा राइट में बना रखा है वैसा ही लेफ्ट में बना दिया, तो ये वाला पॉइंट हो जाएगा माइनस वन कॉमा ज़ीरो, तो ये ग्राफ आ जाएगा y is equal to L N of mod x। इसका ग्राफ तो ऐसे आ गया। और अगर हम बोलें कि y को रिप्लेस किया मॉड y से, तो नया इक्वेशन तो ऐसे करके आ जाएगा एल एन एक्स, ये भी ठीक है। इस बार हमने क्या बोला कि नीचे वाला ग्राफ हटा दिया, जैसे नीचे यहाँ पे जो ग्राफ था वो हटा दिया, और फिर जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे बना दिया। This point will remain one comma zero. तो ये ग्राफ हो गया mod y is equal to L N x, ये ग्राफ हो गया y is equal to L N mod x. ठीक है, तो ऐसा करने से हमारा transformation फोर कंप्लीट हो गया। Now we'll go to transformation number five, which is our last transformation. Hmm. Transformation five क्या बोलते हैं? Replacing fx by mod fx. That is, इसका मतलब क्या है, y is equals to fx का ग्राफ हमें पता है, और यहाँ से mod y, sorry गलत हो गया, fx को रिप्लेस करें mod fx से, तो y is equals to fx का ग्राफ हमें पता है, और यहाँ से हमें ग्राफ चाहिए y is equals to mod fx का, पूरे fx पे mod। तो क्या फर्क पड़ेगा, तो प्रोसीजर लिख लेते हैं। प्रोसीजर में क्या होगा, उसको क्रूड लैंग्वेज में, क्रूड लैंग्वेज में ऐसे बोल सकते हैं, the portion of the portion of the curve below x axis will go above x axis. Simply अगर fx की हमने mod fx किया तो जो नीचे वाला ग्राफ है उसको ऊपर ले गए, बस ऊपर ले गए मतलब रिफ्लेक्ट करा के ले गए, तो नीचे कुछ ग्राफ बचेगा नहीं।
ऊपर ग्राफ, जो ऊपर वाला पहले से ग्राफ है उसको ऐसे ही रहने दिया। इसमें बस ये वाला चीज़ ध्यान रखने का है कि जब हम ये transformation लगा रहे हैं तो लेफ्ट हैंड साइड पे y होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए, तभी ये transformation लगा सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक जाने में हमने क्या किया है, f को मॉड f से रिप्लेस किया। F लिखने का मतलब क्या है, एफ एक्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो फिर एक एग्जांपल देख लें। अभी ये बताया बनाया था हमने थोड़ी देर पहले, y is equal to L N x, तो उसका ग्राफ तो ऐसे बनेगा, ये ओरिजिन हो गया, ये x एक्सिस हो गया, ये y एक्सिस हो गया, ये वाला पॉइंट वन कॉमा ज़ीरो हो गया। यहाँ पे ये एल एन एक्स एफ का काम कर रहा है, तो अगर हमने f को रिप्लेस किया मॉड f से तो y is equal to mod L N x, इसका ग्राफ आएगा। First question, left hand side पे y x, y है, बिल्कुल है, केवल y ही होना चाहिए। अगर मान लिया y प्लस थ्री है या e raise to power y है तो वो कुछ नहीं चलेगा, केवल y होना चाहिए तभी इस वाले transformation को यूज कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते, ठीक है। तो हमने प्रोसीजर क्या बताया कि जो ऊपर वाला ग्राफ है ऐसे वो तो ऊपर ही रहने दिया, और जो ये नीचे वाला ग्राफ है, नीचे वाला पोर्शन है, इसको पलट के हम ऊपर ले गए। तो अगर इसको रिफ्लेक्ट करा के ऊपर ले जाओगे तो ग्राफ ऐसे आएगा, y axis origin x axis, this is one comma zero. ये ग्राफ आ गया मॉड एल एन एक्स का। अभी तो ये नीचे ये ग्राफ वाई एक्सिस को इधर अप्रोच कर रहा था, ऊपर जाने के बाद वाई एक्सिस को ऊपर की तरफ अप्रोच करेगा, ये इसका रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक है। और, और देख लेते हैं, मान लिया y is equal to tan inverse x हो गया, यहाँ पे हमने f को रिप्लेस किया मॉड f से, तो यहाँ पे f का काम कौन कर रहा है, tan इनवर्स, तो उस पर मॉड लगाया तो y is equal to mod tan inverse x, इसका ग्राफ आ जाएगा। तो y is equal to tan inverse x का ग्राफ कैसे बनेगा, ऐसे x एक्सिस ओरिजिन, ये बना रखा है, याद होना चाहिए ऐसे। अगर हमने f के ऊपर मॉड लगाया तो हमने प्रोसीजर क्या बनाया कि जो ऊपर वाला ग्राफ है उसको तो वैसे ही रहने दिया जैसे पहले था, जैसे पहले जो ग्राफ था वो कुछ ऐसे था, बस जो नीचे वाला ग्राफ है उसको और ऊपर ले गए, तो नीचे वाले ग्राफ को अगर हम ऊपर ले जाएंगे तो ऐसे आ जाएगा। तो ये जो नया ग्राफ आया है ये पाई बाई टू है, एक्स एक्सिस है, यहाँ पे भी ये पाई बाई टू है, ये माइनस पाई बाई टू। बस इस वाले केस में जो नया ग्राफ आया वो y is equal to mod tan inverse x का आ गया, ठीक है। तो f को मॉड f से रिप्लेस करने पे क्या करेंगे, नीचे वाला ग्राफ ऊपर चला जाएगा सिंपली। बस ऐसा करने से हमारा पांच transformation कंप्लीट हो गया। जो प्रोसीजर है उसको याद कर लिया अच्छी तरह। हम इस transformation वाली चीज़ को भी हम पूरे चैप्टर में यूज़ करेंगे, पूरे calculus में यूज़ करेंगे। कुछ चीज़ अगर समझ में नहीं आया तो जो हम बार बार बोलते हैं, go back, rewind and watch again, दोबारा lecture देखा।